हेलो और वेलकम आई डियर सोल फैमली कैसे हैं आप सब आशा करते हैं आप सभी अपने घरों में खुश होंगे और अपनों के साथ सुरक्षित होंगे आज की रीडियो होने वाली है बहुती जादा खास और स्पेशल क्योंकि आज आज आप सब इने बोरा था कि माम करेंट फीलिंग्स पे रीडिंग कीजिए या फिर ये माननी जे मैं ये करने वाली हूँ कि अगले 24 आर्ज में उनकर नेक्स टाक्षिन क्या होने वाला है ठीक ह अपने पर्सन का नाम लेते रहे ये ये पर्सन कुछ ऐसा करने जा रहे हैं जो चीज उन्होंने आज से पहले कभी भी नहीं की क्या होगा उनका next action angels प्लीज हमें 가ाईट कीजिए क्या होने वाला इनका next action इतनी तकलिफ क्यों होगी या सिंसान को क्या छुपाय बैठे इस ही अपने मन में लग रहा है ये किसी नई चीज को सीखने की कोशिश कर रहे हैं लग रहा है कि ये किसी चीज़ के बारे में सोच रहे हैं, अब क्या चल रहा है उनके मन में? मुझे लग रहा है कि ये अपने आपको ना किसी से दूर करने की कोशिश करें डिस्टिंस मेंटेन करने की कोशिश करें भागने की कोशिश करें और अपने अंदर बहुत सारी चीजों को बदलने की कोशिश करें ध्यान से देखिए ऐसा लग रहा है इस परसन के मन में बहुत सारी चीज़े जो हैं अभी नई नई जो है आई है और इनको कुछ पता चला है, ऐसा लग रहा है, इस इंसान का दिल तोटा है, कुछ खुलासे हुए है क्या है वो चीज जानने की कोशिश करते हैं मुझे इससे क्यों लगता है कि अभी थर्ड पार्टी का खुलासा हो गया है और आपके परसन को उनसे बिल्कुल भी उमीद नहीं थी और यह सुनके आपके परसन को न जाने क्यों बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा है बहुत ही ज़्यादा बुरा लग रहा है ये देखिए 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 ध्यान से देखिए बहुत हुए हैं ये जो थार्ट पार्टी है इनके बहुत ज़ादा करीबी हूँ जिस वज़े से आपके परसन का एक तरीके से भरोसा उटसा गया भरोसा तूट गया है इनको उमीद नहीं थी कि ये परसन ऐसा कर सकते हैं इनोने तो इनको अपना दोस्त बाना या फिर हो सकता है अगर इनकी family आप दोनों के बीच में दिवार बन के खड़ी हो तो इनको आज तक ये लगता रहा कि इनकी family सही है इनकी family genuine है या फिर जिसने जो भी बोला है वो बिल्कुल सही है लेकिन अब इनको रिलाइज हो रहा है अब इनको पच्टावा हो रहा है कि हे भगवान हे इश्वर हे उपर वाले तुने मेरे से ये कितना बड़ा पाप करा दिया जो इनसान मुझे दिलो जान से प्यार कर रहा था ये कर रही थी तुने मुझे उसी से ही दूर कर दिया ये मेरी खुद की गलत फैमी थी और उससे दूर होके मुझे आज तक कभी ना चैन आया ना सुकून आया ना करार आया अगर ध्यान से देखा जाये तो आपके परसन अभी खुद को कोस रहे है लेकिन इन्होंने पूरी तरीके से देख लीजे कितनी तकलिव बढ़ती जा रही है पच्टावा ही पच्टावा है खुद को इन्होंने दूर कर लिया है थार्ड पार्टी से उनके रियालिटी को जानने के बाद आप मैं अपने वियोर से ये बोलना चाहूंगी कि आप धहरी रखिये वो दिन आप दूर नहीं जब आपका रियूनियन होकर ही रहेगा पदा नहीं क्यूं मुझे ऐसे लगता है कि आपका रियूनियन होने में आप जादा देर नहीं बची है आपके person के मन में जो खुलासा हुआ है मुझे लग रहा है कि आपके person ये बात आपसे share करना चाहते है इस moment पे लेकिन कितना ज़्यादा तकलीफ है इनके दिल में बहुत तकलीफ है आपको लेकि और टॉमरोल मुझे ऐसे लग रहा है कि गुसा भी इनको बहुत आ रहा है मुझे इसा लग रहा है जब इनका परदाफाश हुआ है थर्ड पार्टी का तो आपके person ना अब आपको सब कुछ बताना चाहते हैं और आपको ये बोलना चाहते है कि उनसे बहुत बड़ी गलती हो गई मुझे लगता है आपके person के मन में इसके लावा कोई और खोट दिखाई दे रहा है ऐसे लग रहा है आपके person अपनी गलती को मानने के लिए रेडी है कहते हैं एक divine timing होती है जब ऐसा लगता है कि इनसान बिल्कुल ready होता है कोई चीज़ करने के लिए तो मुझे ऐसे लग रहा है आपके person बिल्कुल कहते हैं ये divine timing ही है जिसने ये सारा खेल रचा और परदा फाश हुआ आपके person को कहते हैं कड़ी से कड़ी मिला रहे है आपके person को पूरा भरोसा हो रहा है बिल्कुल अंदाजा लग रहा है इस बात का नदाजा लग रहा है आपके person को कि किसने क्या किया मुझे ऐसा लगता है किसने क्या किया किसने क्या गड़बढ़की किसने किसको बढ़काया कौन सही था कौन गलत था कौन सच्चा था कौन जूटा था किसने मुखोटा पहन रखा था तो शाबाश मुझे ऐसा लगता है इससे बड़ी खुशकबरी और कोई नहीं हो सकती इनको समझ आगी इस सारी चीज़े क्यों होई कैसे होई कैसे आप दोनों को धीरे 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 एक होता है दीडे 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 स्लो पॉईजन दे के मारना आपके रिष्टे को स्लो पॉईजन दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू रीडिंग आ गई है इस वीडियो के बाद जरूर से देख लीजिएगा कोई भी प्लीज मिस ना करे बहुत सारे खुलासे होने वाले है अब जब आपके परसंट की आँखे फाइनली खुल गई है फाइनली खुल गई है तो आपके परसंट का नेक्स्ट आक्शन क्या होने वाला है नेक्स्ट आक्शन क्या होने वाला है इस परसन को आपके लिए इतनी ज़्यादा हमदर्दी आ गई है एकदम से जब इनकी आँखे खुली देर से ही सही आपके परसन को पता तो चला कि क्या सचाई है क्या सही है क्या गलत है जिस पल उन्होंने आपकी बात नहीं सुनी उस पल उनकी लाइफ का सबसे बड़ा कितनी है दिमाग अंधा कर देने वाला या फिर ब्रेन फॉगिंग जिस हो जाती है समय नहीं आता है इनकी कन्फ्यूजिंग पार्ट था उनकी लाइफ का जहां उनको लगा कि सब कुछ सही है जब कि सब कुछ सही नहीं था सब कुछ गलत होकर भी उनको लग रहा था कि सब कुछ सही है मुझे इसा लगता है या आपसे पहले आके माफी नहीं मांगेंगे पहले आपका हालचाल कुछेंगे या देनी एक डिफरेंट टाप का कनेक्शन आपके साथ इनको अब फील हो रहा है जहां पे इनको पता चला है कि आप अपनी जगा बिल्कुल सही थे अब ऐसे लग रहा है कि दिवार पे अपना ये सिर मार रहे है कि क्या कर दिया मैंने क्या कर दिया मैंने मैंने से सपने में ऐसा मैं सोच रही था जिस इंसान को मैंने पाया जीता इतनी मेहनत की इतनी शिज़त से हम दोनों करीब आये थे हमने इतने सारा टाइम बिताया आप में से बहुत सारी लोग ता ऐसा है कि मझे लग रहा है शादी भी कर चुके शादी शिदा हो चुके है कैतनी अप पच्च दावत क्या फाइदा जब चुड़िया चुक गई खेत ऐसा लग रहा है कि बहुत गुसा रहा है इनको अपने उपर भी बहुत गुसा रहा है अपने उपर गुसा रहा है और थर्ड पार्टी की तब बुरा ही हाल है उससे तो जवाब मांग रहे है ये प पूछें और आपको धका लगए हाँ भी कितने साल से तुम कहां थे तुम्हारा मकसद क्या है इनका मकसद यह है कि आपके बारे में पूछेंगे आपका हाल चाल पूछेंगे लेकिन आपके बारे में जानना आपको समझना आपको दुबारा से प्यार करना और आपको इज से माफी नहीं मांगेंगे यहीं नहीं दिखाएंगे इनको बहुत सारा बहुत बड़ा खुलासा हुआ है लाइफ में इतने सालो बाद बस हो सकता है या आपसे दोस्ती बनाने की कोशिश करें बस हो सकता है या आपके पास दुलहनिया ले जाएंगे, इस बार आपको इनकी दुलहनिया या फिर आपको इनका दुलहा बनाने से कोई नहीं रोख सकता क्योंकि जिस तरीके से जिस शॉरिटी के साथ, जिस जुनून के साथ अभी आ रहे हैं, दुगनी ते जिसे आप लोग वेट कर रहे थे ना कब तक आएंगे, कब तक आएंगे, क्यों नहीं आ रहे हैं आप इनको समाल के दिखाईए आप या फिर मैं बोलो आप इनको रोख के दिखाईए, कोई तो रोख लो, आप भी नहीं रोख पाएंगे जली से डिस्क्रिप्शन रॉक्स में यूरिडिंग आ गई है, उसको जाके देखिएगा जरूर, जो पैशन है एक नई शुरुआत दिख रही है दोनों के बीच में और यह उनके अंदर एक ऐसी आग लगी है ना, जो जो कोई नहीं बोजा सकता सिर्फ आप ही बोजा सकते है बोजने से तो रुक गई है मतलब नहीं बोजेगी आग यह जो पैशन ही, जो जुनून जो आपके लिए पागलपन अब नज़र आ रहा है न लग रहा है कि एकदम से काले बादल जो है गिरे हुए थे, एकदम से छट गए एकदम से सूरज की रोशनी आफरी हमाने जो रेंबो सा आ गया हो आप दोनों की लाइफ में अब ऐसा लग रहा है कि आपकी आपकी लाइफ हापी एंडिंग के तरह नहीं हापी बिग्निंग के तरह बढ़ रही है ऐसा लग रहा है कि परसना मान चुके हैं कि अभी तक तो मुझे डाउट था जो हुआ कैसे हुआ गलती थी या जो भी थी अब तो मुझे पुरा पका यकीन है कि यही मेरे लाइफ पार्टनर है बस अब इनको मनाना रहे गया इनको दिल जीतना रहे गया है बस किसी तरीके से मैंने अपना बना लूँ बस और मुझे कुछ नहीं चाहिए पुरी जिन्दगी मैंने उनको अपना बना लेना अपनी जिन्दगी उनके नाम कर देनी क्योंकि जितने सैक्रिवाइस जितना प्यार उन्होंने मुझे किया जितने डेडिकेशन दिखाई है ना लाइफ में भाईसा बस कोई ने दिखा सकता अपकी वैलियो को समझ रहे है आपसे बोले होए जूट उनको याद आ रहे है पुरानी जितने भी खुद की गलती है एक एक करके आप क्या गिनवाएंगे आप तो बाद में गिनवाएंगे एक एक करके अपनी गंती मतलब के दनी है गिल्टी फील करें अपनी गलती की लिस्ट बना रहे है यह परसन अभी बैठके आपनी जो जो बोला जो जो कहा पास्ट में जाके रिकॉल करें है कि अपने आपको सुधार सकूँ वो चीजों को याद करें जिससे आप हसते थे वो जो चीजों को याद करें जिससे आप खुश होते थे दुबारे से आपको इंप्रेस करने का आप पी इंप्रेशन बनाने का बहुत तगड़ा प्लान बन रहा है डालिंग देविया और सजनो समल जाए प्यार थाम ले इस रीडिंग का पार्ट टू हम लेके आएंगे नेक्स्ट मूव पर स्पेशली नेक्स्ट आक्शन पर अब मुझे इजाज़त दीजिए अगर आप कोई रीडिंग पसंद आई हो तो मुझे भी बताके जाएएगा मुझे भी थोड़ा सा प्यार देके जाएएगा क्योंकि मेरे दो अभी पार्टनर है नहीं तो आप सभी मेरे पार्टनर एक तरीके से मेरी एंजल्स, मेरी सोल फैमिली ही मेरे सबसे बड़े पार्टनर, सपोर्टर, मोटिवेशन, प्यार, दुलार सब कुछ है मेक शूर इस वीडियो को प्यार देके जाएगा लाइक करके जाएगा कॉमें सेक्शन में प्यार से भर दीजिएगा I love you लिख दीजिएगा मैं भी I love you too लिख दूंगे आप सभी को description box में जाके new reading को देख लेजिएगा मिलोंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए God bless you and love you all